So hello everyone, hope you all are doing good. So today I'm going to tell you that how to make a handbook. Handbook क्या होती है? वो एक टीचर के लिए मतलब एक रजिस्टर दिया जाता है जिसमें टीचर सारे रिकॉर्ड्स रखता है और इसको बनाने का क्या प्रोसीजर है, इसको कैसे बनाते हैं, सीक्वेंस वाइज क्या क्या चीज़ें होती हैं। और ये वीडियो उन टीचर्स के लिए बहुत हेल्पफुल है जिनको हैंडबुक्स बनानी होती है कि कैसे हम सारी हैंडबुक प्रिपेयर करते हैं सीक्वेंस वाइज, राइट। तो ये पहला पेज है, वो जैसे आप चाहो वो डेकोरेट कर सकते हो, ये आप पर है, ठीक है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट पेज पे। ये जो इंडेक्स पेज है इसमें या आप अलग से इंडेक्स बना लो अगर आपके रजिस्टर में नहीं है। अगर आपके रजिस्टर में ऑलरेडी इंडेक्स है तो वहाँ पे अपना नेम, जो जो आपने आगे लिखना है उसके बारे में सारा आप लिखोगे यहाँ पे इंडेक्स। आप सबको पता है इंडेक्स क्या होता है, राइट। फिर उसके बाद आता है फर्स्ट पेज, जो आपको एज अ टीचर बनाना है, अपने बारे में लिखना है, बायोडाटा अपना, ठीक है। जैसे चाहो आप डेकोरेट कर लो, इसमें डेकोरेशन का कोई इशू नहीं है। अपना नेम लिखोगे, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, अपना blood group, qualification, total teaching experience, CBSE board को पढ़ाते हो या स्टेट बोर्ड को, सब कुछ आप बताओगे। कब आपने ज्वाइन किया स्कूल को, आपका एड्रेस क्या है और आपका कॉन्टैक्ट नंबर क्या है। अगर आपकी मैरिज हो चुकी है, यहाँ पे आप अपना मैरिटल स्टेटस भी लिख सकते हो, मैरिड, या आप लिख सकते हो अनमैरिड अगर आपकी मैरिज नहीं हो रखी है, वो आप पर है कि किस तरह से आप बनाना चाहते हो। बट मेन जो चीज़ें हैं वो ये होनी चाहिए आपकी हैंडबुक में हमेशा, एक टीचर के बारे में, राइट। क्योंकि आपकी हैंडबुक है, आपको प्रिपेयर करनी है और अच्छे से प्रिपेयर करनी है। फिर आता है आपका टाइम टेबल, कि आपका टाइम टेबल क्या है, मंडे से लेके सैटरडे तक, राइट। आपका सारा टाइम टेबल एट पीरियड्स रखते हैं, सारा टाइम टेबल आप बनाओगे। अगर बाई चांस जैसे मेरा जो टाइम टेबल है वो चेंज हो गया था, तो फिर मैंने नेक्स्ट पेज पे चेंज टाइम टेबल बना लिया कि जो मेरा चेंज हुआ है। बाकी डेकोरेशन हो गई, कलर्स हो गए, वो आप पर है, आपने कैसे करना है, ठीक है। ये आपकी एक हैंडबुक है। देन कम रेफरेंस मटेरियल, कि जिस क्लास को आप पढ़ाते हो कौन सी बुक्स लगी हुई हैं, उनके कौन सी ऑथर्स हैं या उनकी पब्लिकेशंस कौन सी हैं, ये आप पेज बनाओगे, ठीक है। ये कंपलसरी नहीं होता पेज, ये आप पर है कि आप पेज बनाना चाहते हो ये या नहीं बनाना चाहते हो, राइट। देन कम सिलेबस, जिस क्लास को आप पढ़ाते हो, जैसे फर्स्ट क्लास का, ठीक है, फर्स्ट सेक्शन कौन सा है, ए और बी दोनों को पढ़ाते हो आप, जैसे इंग्लिश वन, तो सिलेबस आप पेस्ट कर दो, आपको मिलते हैं ना प्रिंटेड सिलेबस जो होते हैं, उसकी कटिंग करके आप पेस्ट कर सकते हैं या खुद से लिख सकते हैं, ये आप पर है अपनी हैंडबुक को कैसे बनाना चाहते हो, राइट। अब वैसे ही जैसे मेरे पास फर्स्ट की ई वी एस भी है तो मैं वो उनका सिलेबस बना दिया मैंने। जैसे मैं सेकंड टर्म में उनके पास लगी पी टी टू और फाइनल टर्म, तो अगर आप पहले लगे हो तो आपको सारा लिखना पड़ेगा from the very starting of the session, right. फिर जैसे ही सारा सिलेबस आप लिखोगे, कौन सी क्लास को क्या पढ़ाते हो, उनका क्या क्या सिलेबस है, सारा आप जो जो आपके सब्जेक्ट्स हैं सिर्फ उनका, ठीक है।
तो आप सारा सिलेबस ऐसे लिख दोगे जैसे मैंने लिखा है ये, ठीक है। फिर उसके बाद आपकी कोई भी मीटिंग हुई है तो आप उसके रिगार्डिंग इस पेज पे लिखोगे कितनी डेट को आपने मीटिंग की है, कौन सी मीटिंग हुई थी, किस रिगार्डिंग हुई थी, ठीक है। ये स्टाफ मीटिंग सारी आप यहाँ पे लिखोगे। फिर आती है नोटबुक चेकिंग रिकॉर्ड। हैंडबुक में हमेशा नोटबुक चेकिंग रिकॉर्ड आपने किस किस बच्चों की, जैसे फर्स्ट ए क्लास के इतने बच्चे हैं, ठीक है, ट्वेंटी फाइव बच्चे हैं, तो मैंने इस डेट को ये कॉपीज़ चेक की थी और किन किन बच्चों की चेक है उसके आगे टिक लगा दिया, जिसकी अभी तक चेक नहीं है उनका टिक नहीं लगा है। तो आपको याद रहेगा कौन से बच्चों की कॉपीज़ चेक हो रखी हैं, किसकी नहीं हो रखी है, ठीक है। वैसे ही आप क्लास क्लास वाइज जिस जिस क्लास को पढ़ाते हो उस अकॉर्डिंग आपने क्या करना है, नोटबुक चेकिंग का रिकॉर्ड बनाना है। अब वैसे ही उन्हीं क्लासेस का टेस्ट रिकॉर्ड लिखोगे आप, जो जो टेस्ट हुए वैसे ही आप टेस्ट रिकॉर्ड नेम्स लिख के सब्जेक्ट वाइज सारा टेस्ट रिकॉर्ड्स आप बताओगे कि कौन कौन सा टेस्ट रिकॉर्ड है, कितने कितने बच्चों के मार्क्स आए हैं, इससे पता लग जाएगा आपने कितने टेस्ट ले रखे हैं, ठीक है। अगर बाई चांस पेरेंट्स पूछ लेते हैं तो आपको पता होगा। फिर बुक चेकिंग रिकॉर्ड वैसे कि कितने बच्चों की बुक्स चेक हो गई है, कितने ने कितनों की आपने करनी है, ठीक है। तो आपके पास एक रिकॉर्ड रह जाता है। फिर वैसे ही वही नोटबुक चेकिंग रिकॉर्ड, सारा रिकॉर्ड वही, ठीक है, ये सारा, राइट। तो ये होती है आपकी हैंडबुक जो आपने प्रिपेयर करनी है। And I hope this video is useful for you और टीचर्स के लिए हेल्पफुल होगी उनकी हैंडबुक बनाने में, ठीक है। इसके साथ ही एक लेसन प्लान वाली बुक भी बनती है कि जो जो चैप्टर्स हम पढ़ाते हैं उसके बारे में हमें यहाँ नोट डाउन करना होता है, राइट। तो वो भी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको प्रिपेयर करना है। But before that this is all about making of the handbook. And ये वीडियो अगर टीचर्स के लिए हेल्पफुल रही हो then please don't forget to like and subscribe my channel. Thank you very much.